कहते हैं ना हर पिच्चर में कोई एक होता है तुझे देखकर मुझे ऐसा ही लगा कौन हीरो नाइप बिलाण केजिअप चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है बाहु बली और 2.2 का रिकार्ड कैसे तोड़ने जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी गलियारे में 2018 के दिसंबर में एक फिल्म आई केजियप इसका फुल फॉर्म हुआ कोलार गोल्ड हिल्स करनट सिनेमा इतिहाद की सबसे सफल फिल्म आल टाइम वर्ड वाइट कलेक्शन 250 करोण के पार हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाहवली फ्रेंचाइजी और 2.2 के बाद तीसरी सब ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म इंट्रेस्टिंग बात ये है कि ये सारी अचीब में कहानी के एक टुड़े को मिली है आधी कहानी अभी आना बांकी जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा KGF Chapter 2 KGF के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई गर्णा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था Rocky याने की राजा किशप्याप बहर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई लेकिन उसने मरते समय अपने बेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा Rocky इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही Rocky भाई नाम का एक डॉन बन गया उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गवणा को मारने के लिए सुपारी देते पहली बारे में फेल होने के बाद Rocky गवणा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है पहले फिल्म यहीं खत्म हो गई, अधीरा गर्वडा का चाचा है, सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिम्मेदारी गर्वडा को सौंप देता है, इस बास से अधीरा नरास, फिल्म के पहले हिस् इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास ताकत होगी मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है सारी टसल उस खान को लेकर है इसलिए केजियर 2 में रॉकी और अधिरा आमने सामने होंगे साथ में कई और खिलाडी होंगी जो कॉलार गोल्ड माइन पर अधिकार करना चाहिए पहले फिल्म में सिर्फ गर्वा को मारने की कहानी दिखाई गई थी इसके आगे क्या होता है और फाइनली कहानी कहां पहुंचती है ये हमें फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिल अचीद कुमार, नासर, राम चंदर राजू, अनंतनाक, मालविका अभिनास और वसिष्ष नहा जैसे एक्टर भी नजर आएंगे और अभी हाल ही में प्रकास राज को भी इस फिल्म के लिए साइन किया गया तो और इस फिल्म को डारेट कर रहे हैं प्रसांत नील और ये जा रहा है कि ये फिल्म बहु बली और टू पॉइंटो से भी बड़ी फिल्म साबित हो और बॉक्स आफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपए का बिजनेस करेगी तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताईए ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कितने करोन का बिजनेस कर सकती है झाल झाल